दोस्तों, जैसा कि आप सभी को पता ही चल गया होगा कि aamir khan का जो कि kiran rao से डिवोर्स हो चुका है और वहीं पे फातिमा के साथ में उनका बहुत जल्दी निकाह देखने को मिलेगा। हालांकि पूरी Bollywood इंडस्ट्री में इस चीज़ का काफ़ी चर्चा है कि aamir khan और फातिमा की एज डिफरेंस काफ़ी है, लेकिन उसके बावजूद भी जो कि aamir khan ने फ़िलहाल kiran rao को डिवोर्स देने के बाद में फातिमा से निकाह करने का फैसला ले रहे हैं। पूरी Bollywood इंडस्ट्री की बात की जाए तो पूरी Bollywood इंडस्ट्री जो कि काफ़ी हैरान भी है aamir khan के इस फैसले को लेकर, लेकिन वो aamir khan का निजी फैसला है, इसमें किसी की कोई राय तो नहीं मांगी जाएगी। लेकिन दोस्तों आपको बता देता हूं कि जब उन्होंने kiran rao से अलग होने का फैसला लिया था, Salman Khan ने खुद इस चीज़ की जो कि सबसे ज़्यादा दुख भरी बात बताई थी कि ये बहुत ज़्यादा दुखी भरी बात है। लेकिन aamir khan का कहना है कि kiran rao के साथ में उनके अच्छे मोमेंट्स गुजरे थे, लेकिन किसी वजह से उनका ये डिवोर्स हो ही चुका है। और इधर बात की जाए तो aamir khan ने दो वाइफों को ऑलरेडी डिवोर्स दे चुके हैं। और इस चीज़ के लिए मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा कि जब kiran rao से डिवोर्स लिया था उसके पीछे वजह बताई जा रही हैं aamir khan की, जो कि एक्टर्स dangal मूवी में काम कर चुकी फातिमा नज़र आ रही हैं, जो कि फातिमा के साथ में जल्दी ही aamir khan एक बार फिर से फेरे लेने यानी निकाह करने जा रहे हैं। दोस्तों आपको बता देता हूं कि aamir khan Bollywood के सुपरस्टारों में से गिने जाते हैं। उनकी मूवी ज़्यादातर बॉक्स ऑफिस पर सुपरहिट साबित होती हैं, लेकिन जल्द ही aamir khan अपनी नई मूवी के साथ में जल्द ही सभी के साथ में कमबैक करने जा रहे हैं। aamir khan की बात की जाए तो aamir khan और फातिमा का रिश्ता जो कि पर्दे पर आपने बाप बेटी का देखा था, लेकिन रियल लाइफ में अब वो किरदार एक नया रूप लेने जा रहा है और वो हकीकत में ही ना कि रियल लाइफ बल्कि रियल लाइफ में एक नए मुकाम पर पहुंच चुका है, क्योंकि kiran rao से डिवोर्स लेने के बाद में अब वो फातिमा के साथ में निकाह करने जा रहे हैं। और इस चीज़ को पहले से ही kiran rao को पता था कि आमिर कुछ ऐसा करने जा रहे हैं। फातिमा और आमिर के इस चर्चा के बारे में जो कि ये एक दूसरे को काफ़ी समय से भी डेट कर रहे हैं और जल्द ही अब फातिमा आमिर की जो कि तीसरी घरवाली बनने जा रही हैं। Salman Khan की बात की जाए तो Salman Khan भी हैरान हैं इस चीज़ को लेकर, क्योंकि जो फातिमा के साथ में जो फातिमा कर रही है aamir khan और kiran rao के बीच में, वो बहुत ही गलत हुआ है, क्योंकि इन दोनों की जोड़ी मानी जाती है। लेकिन अब फातिमा अपने नए किरदार में देखने को मिलेगी, क्योंकि जल्द ही वो aamir khan की नई बेगम कहलाई जाने वाली बेगम बन जाएंगी। दोस्तों आपको बता देता हूं कि फातिमा जो कि aamir khan से एज में काफ़ी छोटी हैं, एज में छोटी होने के बावजूद भी अब वो aamir khan से जो कि निकाह के इस बंधन में बंधने जा रही हैं। दोस्तों आपसे उम्मीद करूंगा आप वीडियो को लाइक करेंगे, चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, कमेंट करके ज़रूर बताएंगे। Thank you so much.